क्या आपका बेबी भी अच्छे से नींद नहीं लेता है, थोड़ी देर सोने के बाद ही उठकर रोने लग जाता है? तो आज मैं आपको जो टिप्स बताने वाली हूँ, इन्हें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका बेबी जल्दी भी सोएगा और बेबी अच्छी लंबी नींद भी लेगा, जो कि बेबी के लिए बहुत ज़रूरी होती है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मुझे आप ये बताइएगा कि आपका बेबी एक दिन में कितने घंटे की नींद लेता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, जब बेबी को आप सुला रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि बेबी का पेट अच्छे से भरा होना चाहिए। अगर बेबी भूखा होगा तो बार-बार बेबी जो है उठ जाता है और बेबी की नींद पूरी नहीं हो पाती है। और जब बेबी की नींद अच्छे से पूरी नहीं होगी तो बेबी का वेट कम रह जाता है, बेबी की हाइट कम रह सकती है और बेबी के हेल्थ पर भी इसका असर पड़ता है। तो आपको क्या करना है, मान लीजिए आपका बेबी छः महीने से छोटा है, अभी सॉलिड फूड नहीं दे सकते हैं, तो ऐसे टाइम में बेबी को सुलाने से पहले अच्छे से आप ब्रेस्ट फीडिंग वगैरह कराकर सुलाएं। अगर फॉर्मूला मिल्क पिलाते हैं तो फॉर्मूला मिल्क पिलाकर सुलाएं। और अगर बेबी छः महीने से बड़ा हो गया है तो बेबी को आप सॉलिड फूड खिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। तो बेबी को सुलाने से पहले आप बेबी को अच्छे से खाना खिलाएं और उसके बाद बेबी को सुलाएं, ताकि बेबी का पेट अच्छे से भरा रहे और बेबी अच्छी नींद ले। नंबर टू है मसाज यानी कि मालिश। अगर आप सोने से पहले बेबी की अच्छे से मसाज करते हैं तो इससे भी बेबी को अच्छी नींद आती है। तो देखिए, दिन में तो आप बेबी को मसाज करके नहला देते हैं, पर अगर आप चाहते हैं कि आपका बेबी रात को भी अच्छी और लंबी नींद ले तो बेबी की मसाज आप रात को भी कर सकते हैं। तो रात को सोने से पहले बेबी की बॉडी की आप मसाज कीजिए। कोई भी जो नॉन स्टिकी, जो ज़्यादा ऑयली ना हो, ऐसे ऑयल से आप मसाज करें, जैसे कोकोनट ऑयल या फिर कोई और ब्रांड का आप ऑयल यूज़ करते हैं तो उससे आप बेबी की मसाज कर सकते हैं। अगर पूरी बॉडी पर मसाज नहीं भी कर सकते हैं तो बेबी के लेग्स पर मसाज कीजिए, बेबी की बैक पर, और हल्का हल्का ऑयल जो है सर पर भी थोड़ा लगा दीजिए और अच्छे से मसाज कीजिए। इससे क्या होता है, बेबी काफ़ी रिलैक्स फील करता है। मसाज के बाद किसी कपड़े से या फिर किसी टिश्यू से आप उसको जो एक्सेस ऑयल है, ज़्यादा ऑयल जो लग गया था, उसको अच्छे से पोंछ कर फिर बेबी के आप कपड़े चेंज कर दीजिए। नेक्स्ट, बेबी की अच्छी नींद के लिए आप बेबी के लिए एक स्केड्यूल या रूटीन बना सकते हैं। तो होता क्या है, जब आपका बेबी चार पाँच महीने का होता है तब तक तो बेबी का कोई रूटीन आप ज़्यादा नहीं बना पाते, क्योंकि बेबी कभी भी उठता है कभी भी सोता है। पर जैसे ही बेबी पाँच महीने कंप्लीट करता है तब से आप देखोगे कि बेबी की नींद का एक पैटर्न आपको समझ में आने लग जाएगा कि इस टाइम पर बेबी सोता है, इस टाइम पर उठता है, और आप थोड़ा आगे पीछे करके बेबी का रूटीन सेट कर सकते हैं। तो आप भी ऐसे ही अपने बेबी के लिए एक रूटीन सेट कीजिए। रूटीन सेट करने से होगा क्या, मान लीजिए अपने बेबी को डेली नौ या दस बजे सुलाते हैं रात को, तो बेबी को ना आप देखोगे कि जब चार पाँच दिन ये चीज़ करते हैं तो ऐसा करने से बेबी को नौ दस बजे अपने आप ही थोड़े दिन में नींद आने लग जाती है। नेक्स्ट, जब बेबी को आपको सुलाना है, चाहे दिन का टाइम हो चाहे रात का टाइम हो, आपको माहौल अच्छा रखना चाहिए। माहौल से मेरा मतलब है कि जिस रूम में आप बेबी को सुला रहे हो वहां पर ज़्यादा शोर नहीं आना चाहिए। आप जब बेबी को सुला रहे हो तो उसमें थोड़ा सा हल्का सा अंधेरा कर लें। अगर रात का टाइम है तो बहुत ही डिम जो लाइट होती है बस वो जला कर रखिए, एकदम ज़्यादा अंधेरा कर दे तो भी बच्चा डर जाता है। बेबी को सुलाते वक्त आप बेबी को इस तरह से गोदी में पकड़कर आप या तो लोरी सुना सकते हैं, कोई गाना गा सकते हैं। जिस रूम में आप बेबी को सुला रहे हैं उसका टेम्परेचर भी आपको सही रखना है, मतलब टेम्परेचर ऐसा होना चाहिए ताकि बेबी को अच्छे से नींद आ जाए। का बेड भी अच्छे से क्लीन होना चाहिए, क्योंकि देखिए जब बेड अच्छे से क्लीन होता है, बेडशीट क्लीन है, बच्चे को जो भी मैट्रेस वगैरह या जो भी आप ब्लैंकेट वगैरह उड़ाते हैं वो अगर साफ सुथरा होता है तो बच्चे को नींद भी अच्छी आती है, बच्चा बार बार डिस्टर्ब नहीं होता है। रात को सोते समय बच्चे के कपड़ों पर भी ध्यान रखें, ऐसे कपड़े पहनाएं जिससे कि बच्चा कंफर्टेबल फील करे और बच्चा अच्छी नींद ले पाए। नेक्स्ट देखिए, आपको बेबी को कुछ ना कुछ एक्टिविटी करानी चाहिए जिससे कि बेबी को अच्छी नींद आए। अब छोटे बच्चे तो ज़्यादा एक्टिविटी कर भी नहीं सकते हैं, तो आप 3 महीने का जब आपका बेबी हो जाए तब से आप बच्चे को थोड़ा टमी टाइम देना स्टार्ट करें, यानी बच्चे को थोड़ी देर के लिए पेट के बल लेटाएं, बेबी को थोड़ी साइकिलिंग वगैरह ऐसे ऐसे पैरों को पकड़ के आप वो करा सकते हैं, बेबी को थोड़ी देर पार्क में लेकर जाइए। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ करने से ना बच्चे थक जाते हैं और फिर अच्छी नींद लेते हैं। जो सारी चीज़ें मैंने बताई हैं इनका भी ज़रूर ध्यान रखें। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.